सोनमर्ग यह एक हिल स्टेशन और पापुलर टूरिस्ट प्लेस है जो की जम्मो काश्मी राज्या के गंडरबाल डिस्टिक में बसा हुआ है यह स्रीनगर से करीबन 80 किलो मिटर है और वहाँ जाने के लिए आपको लगेंगे ढ़ाई घंटे स्रीनगर से सोनमार जाने के लिए आपको बस, शेर्ड सुमो या फिर प्राइवेट टैक्सी भी मिलेगी हिमाले की वादियों में बसे हुए इस जगह में हर साल हजारो संक्या में परेटक घुमने के लिए आते है सोनमार बॉलीवड की मूवीज की शुटिंग के लिए काफी पापुलर है ज्यादा तर समय यहाँ पर शुटिंग होती रहती है मैं जा रहा हूँ ग्लेशियर पॉइंट देखने के लिए सोनमार में गोड़ा वाला एतिंग 700 ए 800 कुछ बोल रहा था बट बट वडह ADA हम तो पैदल के रही है secondsा कि आओ सके पैदल जलते कि तो में जा रहा हू पैदल पैदल चलते है ऐसा नहीं है कि मुझे पैसे बचाने बचाने है बट गोड़े पे फोटोग्राफी करना है या थोड़े कुछ वीडियो लेना है तो पॉसिबल नहीं हो पाता है तो इसलिए पैदल जहां सक जहां तक हो सके पैदल जलने की कोशिश करता हूँ और कोशिणी बस नोविंबर से फरवरी तक ज्जादा स्नोफाल की वज़य से ये जगां बंद होती है और एप्रिल से अक्टोबर तक खुली रहती है बाकी होटेल हो अगरे सब यहां पे बंद कुई लोग पास्सो रुपे ले रहा है कोई छेसो ले रहा है कोई सास्सो ले रहा है पर घुड़ा मदब ठीक है बाकी गोड़ी की मेनत तो है यार काफी दूर है उतना पैसा तो बनता है ठीक है सोनमर्ग में काफी सारी चीजे देखने लायक है बट थाजिवास ग्लाशियर जो है वह सबसे ज़्यदा पापुल है उसके बाद गंगाबाल लेक जोजीला पास विचानागर लेक क्रिशनादागर लेक और एक बैटर भली भी है और लोकल साइट सिंग में भी फिश पॉंड और सबर पार्क भी आपको देखने के लिए मिल सकता है कि नेच्रल वाटर कि जा रहा है बहरा है पाने पीना चेह कि नहीं मुझे पता नहीं लेकर मैं तो टेस्ट करने वालों काफी थंडा पानी है नहीं मुझे लेखा है बहुचे झाल का लाटर कैसा बहुचे करें टेस्ट करतेप्सका यह करें तो पहोचे का लुचे मुचे का पानी है पानी है इस जगह पे आने के लिए पॉनी की जो लास्ट प्राइस उसने मुझे ओफर की थी थी 300 रुपीज तो आप देख लिए उसकी साफ से आप निगोशेट कर लीजे होटेल, रिस्टोरेंट्स, मैगी, कहा वहाँ, चाहे, कॉफी, सब मिले गए इदर स्लेज काट का एक टाइम का वो लोग 300 से 400 रुपे मांगते हैं, बट मैंने 100 रुपीज पे किया था, दो मिनिट के लिए तिंग ये फिर प्राइस है, और अगर आपको बूट्स वगरे चाहिए, तो 50 रुपे लेते हैं वो लोग, रेंड के लिए, और कपड़े भी आपको चाहिए, तो रेंड के लिए मिल जाते हैं, इसको क्या बलते हैं? स्लेज, ये है भाई स्लेज, चलो, ये भाई साब है मेरे चालक वहाँ चालक ड्राइवर, आपका नाम क्या है? सबीर, सबीर, भाई कभी आओगे इदर फोन मर में तो इनसे मिलना रेट अच्छा देते हैं, अच्छा प्राइबा, इए, इस फ्लिए में देजाते हैं, आधा ज़ाता है? समश कुछा आंड वही काथ हैं ये आधा ड्राइखतो इस एजज, ये वही काईटको, इंटा अधागे आधा ज़्ड़ेश साहीं, ये नालका है, तो तो क्या है? तो भीज़ जो सामने लिए उपड़ साँ में? पोब अपर काय रखना है? व्याक जौड है कि अब लोग ने किया है मज़ा आगे ना जो कर लोकल है कि छुट्टियों की वजए से मेह मेना ज़्यादा प्राउडेड होता है और थोड़ा इस्पेंसिव भी अगर आप जुन में आते हो तो आपको होटल के रेट्स और बाकी सारी चीजों के रेट्स जोए तो थोड़े स से आपको कम मिलेंगे और टूरिस भी बहुत ज़्यादा होते नहीं है जून मेंने में यह है रेगुलर रोड होर सोलर रोड और यह है मेरा वाला शॉटकट रोड लगता तो है कि पहुंच जाएगा यह रोड के सासात में चल रहा हूँ है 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 हाँ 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 पोनी में घुमा के ला लाते हैं वो लोग तो उसका 600-700 लेते हैं तीन पोइंट देखने का एक तो थाजिवास ग्लेशियर है दूसरा एक सरबल पार्क है और तिसरा एक फीश पॉंट सुनमर्ग में एक मार्केट भी है जहाँ पर आपको फूड स्नैक्स और कुछ जरूरी डेली नीर्स की चीज़े मिलेंगे और गरम कपड़े बारिश के कपड़े भी आपको वहाँ पर मिल जाएंगे हाला कि रेस्टार्न थोड़े लिमिटेड है बट ठीक है अब मैंने जो जन्नेवाद। जन्नेवाद। जन्नेवाद।